तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में जानेंगे जो भी बीए, बीएससी, बीकॉम के सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं जो परीक्षाएं दे चुके हैं उनका रिजल्ट कब आएगा। क्योंकि परीक्षा देने के बाद सबके मन में एक प्रश्न जरूर आता है कि हमारा जो परीक्षा हमारी जो हुई है उसका रिजल्ट कब आएगा। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखते रहिएगा ताकि आपको सही और सटीक जानकारी मिल सके, ताकि आपको इधर उधर की वीडियो को देखना ना पड़े, ठीक है। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है जो कि आपको समय रहते सारी जानकारी सही प्रोवाइड करता है। तो चलिए जान लेते हैं कि आप सभी का जो सिक्स सेमेस्टर का जो रिजल्ट है वो कब तक आएगा। तो ध्यान से सुन लीजिएगा। देखिए, चाहे आप जिस भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो, आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। जैसे कि जिस दिन भी आप सभी की परीक्षाएँ समाप्त होती हैं, देखिए भारत में और उत्तर प्रदेश में बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं और अलग-अलग यूनिवर्सिटी अलग-अलग डेट में परीक्षाएं शुरू करती हैं और अलग-अलग डेट में रिजल्ट भी आता है, ठीक है। तो जैसे कि अवध यूनिवर्सिटी, अवध, अवध यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ मान लीजिए अभी जल्दी समाप्त हुई हैं, पूर्वांचल यूनिवर्सिटी में समाप्त हुए काफ़ी टाइम हो चुका है, कानपुर में भी काफ़ी समय हो चुका है, रज्जू भैया यूनिवर्सिटी में काफ़ी समय हो चुका है। तो इसी तरह बहुत सारी जो यूनिवर्सिटी हैं इसमें अलग-अलग डेटों में परीक्षाएं कराई जाती हैं और अलग-अलग डेटों में समाप्त होती हैं। तो आपको ध्यान रखना है, सबसे पहले जान लीजिए कि रिजल्ट आने का रूल क्या है। तो जिस दिन भी से आपकी परीक्षाएँ समाप्त होती हैं उसके 45 से, ठीक है, 45 से 60 दिन के बीच आप सभी का जो रिजल्ट है वो जारी किया जाता है। 45 से 60 दिन के बीच, कभी कदार दो चार छः दिन आगे पीछे हो सकता है, लेकिन रूल्स यही है 45 से 60 दिन के अंतराल रिजल्ट आने की। जिस दिन से, जिस दिन भी आप सभी परीक्षाएं समाप्त होती हैं उसके 45 से 60 दिन के अंतराल रिजल्ट आता है, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है कि आपकी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं कब समाप्त हुई हैं, ठीक है। तो जिस दिन भी आपकी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं समाप्त हुई हैं आपकी, जैसे कि आप सिक्स सेमेस्टर की स्टूडेंट हैं, बी ए सिक्स सेमेस्टर, तो आपकी परीक्षा मान लीजिए कि, मान लीजिए एग्जाम्पल के रूप में कि पंद्रह, ठीक है, मई को समाप्त हुई हैं, ठीक है। तो पंद्रह मई को आपकी परीक्षाएं समाप्त हुई हैं, तो पंद्रह मई से आपको इसमें जोड़ देना है पैंतालीस दिन, ठीक है। तो पैंतालीस दिन अगर हम जोड़ने का मतलब ये हो डेढ़ महीने, तो पंद्रह मई से पंद्रह जून, पंद्रह मई से पंद्रह जून कितना हो जाएगा, पूरा का पूरा एक महीने हो जाएगा, ठीक है, यानी कि तीस दिन हो गए। उसके बाद पंद्रह जून में पंद्रह दिन और जोड़ दीजिए, मतलब कि तीस जुलाई, तीस जून, ठीक है। तो इस तरह देखा जाए तो जिन भी यूनिवर्सिटी या फिर जिन भी कॉलेजों में परीक्षाएं पंद्रह मई को समाप्त हुई हैं उनका जो रिजल्ट है वो तीस जून के बाद आएगा, ठीक है। ये मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। तो इसी तरह आपको भी देख लेना कि आपकी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं कब समाप्त हुई हैं, उसी दिन से आपको पैंतालीस दिन काउंट कर लेना है। जिस दिन भी पैंतालीस दिन हो जाएंगे उसी के दो चार छः दिन आगे पीछे आ जाएगा। जैसे भी रिजल्ट आएगा आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले जानकारी दी जाएगी। इसलिए इस चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले रिजल्ट की इन्फॉर्मेशन इस चैनल के माध्यम से मिल सके, क्योंकि आपका अपना ही चैनल है। जैसे भी कोई भी यूनिवर्सिटी रिजल्ट को लेकर कोई भी ऑफिशियल अपडेट आएगा, फिर रिजल्ट जारी होगा, तो हम आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन कर देंगे, ठीक है।
तो सब्सक्राइब करना ज़रूर बनता है और मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।